पुलिस ने दो आरोपियों को किया गिरफतार मामला अठाई दिसंबर का है बैरोड कस्बे के मीडवे के पास बने एटिम को बदमासों के दुआरा रात को लूट कर फरार हो गए थे जिस पर बिवाडी पुलिस अधिक्सक सांतनु कुमार के निर्देशन पर डिएस्टी टीम फर्स्ट और सेकेंड की टीम को निर्देश दिये गए जिस पर दोनों टीमों ने बदमासों की मूबाइल ल लोकेशन मेवाद पाई गई जिस पर टीम ने दबिश देकर हरियाना के पलवल से दो बदमासों को गरपतार किया एटिम लूट के मामले में पांच आरोपी हैं जिसमें मास्टर माइंड गाशेड़ाप का पूरू सरपंच असरफ है असरफ इस पूरे गेंग को चलाता था असरफ ही इन आरोपियों को गाडीम वे पैसे मुहिया कराता था और सभी लोग एटिम लूट की वारदातों को अंजाम देते थे एटिम लूट के बाद आरोपी पूरू सरपंच के घर पहुंच कर पैसे का बटवारा करते थे मास्टर माइंड असरफ किसी आरोपी को एक लाख तो किसी आरोपी को दो लाख देकर फिरी कर देता था और बाकी रूपय अपने पास रखता था पूलिस पूस्ताज में आरोपियों ने बताया कि उन्होंने बैरोड कोट पूतली वे सापूरा में एटिम लूट की थी लेकिन निम्राना अलवर में वो ATM लूटने में नाकाम्याब रहे जिसके चलते पुलिस परशासन बदमासों को पकड़ने में जूटी थी एक मैने की कड़ी मकसकत के बाद गेंग का खुलासा कर दिया इस पूरी कारवाई में DST, First Incharge Sub Inspector मुकेश कुमार SI, सद्धीक खान SI, हरीविलास, सत्पाल, हेड कांस्टेबल, राकेश, महेश, उमपरकास की भूमी का एहम रही पुलिस आरोपियों को कोट में पेश कर रिमांड पर लेगी ताकि अन्य वारदातों का खुलासा हो सके आरोपियों ने पुलिस को बताया कि पूरो सरपंच का भी भतीजा सामिल है, वहीं ATM लूट की वारदात के बाद लूटे वे रूपियों का बटवारा भी पूरो सरपंच के घर होता था आरोपी ने अब तक का आदा दर्जन से अधिक ATM लूट की वारदातों को अंजाम दिया है इसमें उनको पता लगा था कि इरपान और अरबल जो गैंग है जो नुझ लेकी है नुझ लेकर रहने वाले इन लोगों की गैंग के पीछे फिर तोनों अधिस्टी टीमों ने अपना एक अगर चितो करके उनका फोलो किया तो इनको तो आरूपी जो इसमें भी पकड़े गए उनकी उख्रीट से इतला मिली जिसका उनों पीछा किया और उनको इनोंने कल रात को ही दस्तियाब करके और हमने अरश्ट किया